खत नहीं होती, पूरे पंचाब और अगर कहें तो पूरे भारत में एक ऐसा कॉलेज जहां नकल बिल्कुल नहीं होती 21,000 का इनाम उसके लिए जो नकल करते बच्चे को पकरवाए इसलिए इनाम पाने की तौर में नकल पीछे चूट कई देश भक्ती की नीव और अनुशासन की चार दिवारी के अंदर पन पेस कॉलेज के बच्चे जोकिदार से लिकर अध्यापक्तक का रोल अधा करते हैं इनी रोल्स को अधा करने के लिए आज बच्चे कोसों मी उताय करके यहां पहुँच रहे हैं मेरे देश का सलाम मेरे देश का सलाम मेरे देश का सलाम सलाम बच्चे के बिछडने के तडप मा का क्या हाल करती है इसका अंदाजा मीनो को देख कर सहज ही लगाया जा सकता है दिल्ली के नामि गिरामी अस्पताल में जन्मे प्रीतम को जन्म के कुछ खंटों बाद ही अस्पताल से चुरा लिया गया पती दीपक हर जगा से निराश होकर ही लोटता हिमत बंधाने की कोशिश करता मगर मीनो के सब्र का बांध तो जैसे टूट चुका था डिर महीने बाद अपनी ससुर जी के कहनी पर दीपक पहुँचा निर्मला शर्मा के पास जो शायद उम्मीद की आखरी लोटी दीपक के लिए दीपक की बात सुन निर्मला ने एक फाइल तयार की और वकीलों के पास चा पहुँची निर्मला शी ने मेहनत की तो वकीलों ने भी साथ दिया कौट के आदेश के 20 खंटे बाद ही बच्चा मा की गोद में वापस आ चुका था मेरे मन में माता जी के लिए सरब यही विचार आ रहता कि मेरे मुशिबत के समय है मेरे लिए वो बगवान बन के आई हैं और उन्होंने जो किया है मैं ता जी कभी बोल नहीं सकता उसको आज अखबारों में निर्मला शर्मा की चर्चे हैं और उससे भी बढ़कर बात है कि निर्मला की एक आवास पर लोग उसके साथ उठ खड़े होते हैं महिलाओं से चुड़े मुद्दे हो या बच्चों से जुकी चोपड़ी में बसे लोगों से चुड़े मुद्दे हो या फिर रोजगार चिंचाने के डर से सेहने लोगों के मुद्दे हर मुद्दी का हल निर्मला शर्मा है योगदान हमारी मार्केट के देखिया है, वो कोई नेता, कोई MP, MLA नहीं कर सकता। पती के जाने का सख्म अभी भरा भी नहीं था, कि जवान बेटा भी चलबसा। दिर के अंदर क्या दर्च पा है, किसी को ना जाहिर होने की कसम खाई है इस औरत में। आज परिवार में फिर से खुशी आ जाए, यही कोशिश है निर्मला की।